हलो फ्रेंट्स वेलकम बैक टू माई यूटूब चैनल आज हम बनाने जा रहे हैं प्याज की तड़के वाली कड़ी प्लीज वीडियो को पूरा देखें इसके बिल्कुल भी ना करें अगर आप होगा चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रे साथ से आट मिनट तक इसे ऐसे ही मिक्स करते रहेंगे इसमें ओर पानी नहीं मिलाना है सोफ्ट होने तक इसे अच्छे से मिला लेना है बेसन का बैटर हमारा मिक्स हो चुका है यह विलकुल ही स्मूथ है एक बड़ी से चेक कर लेंगे एक बाल में पानी को ले लेंगे, उसमें बैटर थोड़ा से एड़ करेंगे, बैटर हमारा ऊपर की साइड आ गया है, इसका मतलड़ बैटर हमारा रेडी है, शाद से याट पैाज को चॉप कर लिया है, बेसन के पैटर में एड़ कर लेंगे, मिक्स कर लेना है इने अच्छे कडाई को घरम होनी के लिए रख दिया राएं इसमने ओयल कर लेंगे हिस्ति चाह से मिक्स और और कोड़े को और करेंगे पिके घ्रम एक सारे पिकोड़े़ें डाल लेंगे बबनी चाहीं को लेंगे रेट में प्लेट эти इसे ही बागी की पकोड़े को भी फ्राइ करो लेंगे कड़ी के लिए बेसन का घूल तयार कर लेंगे बचे में बेसन की घूल में पानी आड़ करेंगे 1 टेबल स्पून हल्दी आड़ करेंगे साथ ही थोड़ा सा पानी आड़ कर लेंगे कड़ी को आड़ कर लेंगे इसमें लस्य आड़ कर लेंगे कड़ी को चलाते ही अन्हां रुपना नहीं है नई तुलस obedience हमारी फटचाएगी गैस की फ्लेम को हाई ही रखना है कड़ी में मुबाँ आ चुका है अब गैस की फ्लेम को मेडियम कर लेंगे मेडियम करके इसे दस से 15 मिनट के लिए एकड़ी अच्छे से पक गई है इसमें पकोड़ी को आड़ी डालने के बाद से 10 मिनिट फ्लेम को लो कर निखाल लेंगे तड़का लगाएंगे गरम होने के लिए रख दिया है थोड़ा सा ओयल अड़ करेंगे और हमारा गरम हो गया है वेन टेबल स्पून जीरा और हिंको एड़ कर लेंगे 1 tablespoon salsu के दाने एड़ करेंगे 1 tablespoon methi एड़ करेंगे 4 सूकी मिर्च एड़ करेंगे इन सब को रोस्ट कर लेना है तड़का हमारा रैड़ी हो चुका है तड़ी में एड़ कर लेंगे गरम प्याज के पकोड़े की विडिये हमारी रैड़ी हो गई है अगर आपको रेसीपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमिट और शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्स पोर वोचिंग इस वीडियो